नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel Dev GK tricks में। तो दोस्तों हमने यहाँ पर डेली की तरह तीन बजे, जो कि आप देख सकते हैं कि घटना चक्र हिंदी कवर कराई जा रही है, टोह सीरीज आपकी है और लगातार यहाँ पर क्लासें दी जा रही हैं, तो भाई तैयारी आप लोग स्टार्ट कर दीजिएगा, ठीक है ना। चलिए क्वेश्चन दिया गया है, वैयक्तिक पत्र किनके मध्य लिखा जाता है? चलिए बताइएगा, यहाँ पर दिया गया है, कह रहा है वैयक्तिक पत्र किनके मध्य लिखा जाता है। यहाँ पर आंसर राइट क्या हो जाएगा? देखिए काफी लोग यहाँ पर जवाब दे रहे हैं, वन का ऑप्शन दे रहे हैं सी नंबर। दोस्तों वन का ऑप्शन सी बिल्कुल सही है। दोस्तों जो सगे संबंधी होते हैं ना, मित्र होते हैं, इनके बीच होते हैं, मतलब जो आपके रिश्तेदार होते हैं, इनके बीच लिखे जाते हैं व्यक्तिगत पत्र, या उनको बोल देते हैं व्यक्तिगत पत्र बोल देते हैं, ठीक है ना। चलिए राधे राधे सभी को, राधे राधे सभी को, राधे राधे। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है, आदिकाल के लिए वीरगाथा काल का नाम जो दिया था वो किसने दिया था? चलिए दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन देना है, कह रहा है आदिकाल के लिए वीरगाथा काल का नाम जो प्रस्तावित किया है वो किसने दिया है? यहाँ पर ऑप्शन में से राइट क्या हो जाएगा? चलिए दोस्तों यहाँ पर देखिए आपका टू का ऑप्शन आ रहा है सी नंबर। दोस्तों याद रखिए आचार्य रामचंद्र शुक्ल, क्या हो जाएगा? याद रखिएगा आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कहा है दोस्तों, इसको ऑप्शन बनेगा आपका सी नंबर राइट हो जाएगा, ठीक है ना। आगे बढ़िए, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, यहाँ पर दिया गया है इनमें से किस शब्द का प्रयोग हमेशा बहुवचन में होता है? बताइएगा। बहुवचन देखो सबसे ज्यादा सरल होते हैं, बहुवचन होते हैं। अब यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि हमेशा बहुवचन में प्रयोग होने वाला इनमें से कौन सा है? दोस्तों थ्री का ऑप्शन बनेगा ए नंबर, होठ जो होते हैं दोस्तों, होठ ये क्या है आपके बहुवचन में होते हैं, है ना। ऑप्शन बनेगा यहाँ पर ए नंबर राइट हो जाएगा, होठ हो जाएगा। जैसे मान लीजिएगा कि दाम हो गया, दाम है ना, बोलते हैं ना किसी चीज का जो दाम होता है हमेशा बहुवचन में ही होता है। आंसू हो गया, दर्शन हो गया, लोग हो गया, है ना, अच्छत हो गया, है ना। तो यहाँ पर देखिए आपका जो आंसर है ए नंबर इसका राइट हो जाएगा। आगे बढ़िए, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा स्वर कंठ तालव्य है? चलिए बताइएगा निम्नलिखित में से कौन सा स्वर कंठ तालव्य है? दोस्तों यहाँ पर जवाब देना है। दोस्तों यहाँ पर देखिए फोर का जो ऑप्शन आ रहा है आपका जवाब हो जाएगा यहाँ पर डी नंबर हो जाएगा। यहाँ पर कंठ अर्थात हमने बताया था कि कंठ मतलब होता है का वर्ग और तालब मतलब होता है तालु वाला। तो इसमें से जो आई का निर्माण होता है किससे होता है भाई, है ना, ये आ से होता है और आपके यहाँ पर ई से होता है, और आ होता है कंठ में और ई होता है आपके तालव्य में, दोनों को मिलाकर बन जाएगा कंठ तालब हो जाएगा, ठीक है ना। आगे बढ़ेगा, वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द इनमें से कौन सा है? वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द इनमें से पूछा गया है। दोस्तों यहाँ पर फाइव का ऑप्शन बनेगा सी नंबर समीक्षा, कौन सा ऑप्शन बनेगा यहाँ पर सी नंबर है। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है, निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी वाला शब्द इनमें से कौन सा है? शुद्ध वर्तनी वाला शब्द पूछा गया है। यहाँ पर सिक्स का ऑप्शन क्या बनेगा? यहाँ पर बन जाएगा शुश्रूषा, कौन सा? ए नंबर इसका राइट हो जाएगा, शुश्रूषा बन जाएगा, ठीक है ना। आगे बढ़िए, क्वेश्चन आपसे दिया गया है कि मात्र मारणम का संधि विच्छेद इनमें से क्या हो जाएगा? मात्र डालम का संधि विच्छेद इनमें से क्या बनेगा? दोस्तों यहाँ पर जवाब देना है। जितने लोग यहाँ पर जुड़े हुए हैं वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा, है ना, जितने लोग यहाँ पर जुड़ गए हैं।
तो दोस्तों जितने लोग जुड़े हैं एक बार लाइक भी कर दीजिए, है ना, और सभी लोग यहाँ पर शेयर भी कर दीजिएगा अपने दोस्तों को। चलिए देखिए सेवन का जो ऑप्शन है यहाँ पर भी हो जाएगा आपका मातृधन ऋणाम। क्या हो जाएगा? मातृधन ऋणाम बनेगा, जो कि ऑप्शन बनेगा आपका बी नंबर है राइट हो जाएगा, बी नंबर हो जाएगा। अगला दिया गया है कि प्रतिधन आघात का संधि रूप इनमें से क्या होता है? प्रतिधन आघात का संधि रूप पूछा गया दोस्तों, यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर बनेगा प्रत्याघात। क्या होता है? प्रत्याघात होता है। ऑप्शन यहाँ पर बनेगा कौन सा? ए नंबर है राइट हो जाएगा, प्रतिधनाघात प्रत्याघात। ठीक है ना। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है धीरे धीरे में समास बताना है। चलिए धीरे धीरे में समास क्या होता है? हमने बताया था दुरुक्ति वाले वर्ण, और जो दुरुक्ति वाले वर्ण होते हैं हमेशा क्या होते हैं? अव्ययी भाव समास होते हैं। क्या हो जाएगा? अव्ययी भाव समास, ऑप्शन यहाँ पर बी नंबर है राइट हो जाएगा। ठीक है ना। आगे बढ़िए, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि जिन सामासिक शब्दों में पहला पद संख्या को व्यक्त करते हैं, है ना, करने वाला विशेषण होता है उसे क्या कहते हैं? जिन सामासिक शब्दों में पहला पद संख्या के व्यक्त कर दें करे और विशेषण होगा, और संख्या होगी तो विशेषण तो होगा ही होगा, है ना। तो दोस्तों यहाँ पर देखा जाए तो आपका आंसर में बनेगा कौन सा? द्विगु समास हो जाएगा, बी नंबर है द्विगु समास, इसका आंसर है राइट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि अनु उपसर्ग से बना शब्द निम्नलिखित में से कौन सा है? अनु उपसर्ग से बना शब्द इनमें से पूछा गया है, आपका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों ग्यारह नंबर में। चलिए भाई ग्यारह का ऑप्शन देना है और ग्यारह का ऑप्शन में से राइट क्या हो जाएगा? यहाँ पर अनुवाद हो जाएगा, बिल्कुल इजी है। यहाँ पर आंसर जो बनेगा यहाँ पर भी नंबर है राइट हो जाएगा। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है निम्नलिखित में से किस शब्द में आ उपसर्ग नहीं लगा है? किस शब्द में आ उपसर्ग नहीं लगा है दोस्तों? बारह का ऑप्शन देना है। यहाँ पर बारह की अगर बात किया जाए दोस्तों तो यहाँ पर देखो जाए कि आ का, यहाँ पर देखो यहाँ पर हो गया ना, यहाँ पर अनुज में अगर आ हटा लेंगे तो नुज मतलब कोई निकलेगा नहीं निकलेगा ना, मतलब ऑप्शन जो आपका दिया गया है यहाँ पर डी नंबर है जिसका भी आ रहा है बिल्कुल राइट हो जाएगा। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है निम्नलिखित में से कौन सा लुटेरा शब्द प्रयुक्त हुआ है? चलिए बताइएगा यहाँ पर लुटेरा में सही इनमें से कौन बनेगा? लुटेरा में प्रयुक्त प्रत्यय दिया है, लुटेरा, एरा, एरा मतलब ऑप्शन यहाँ पर नंबर है राइट हो जाएगा। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है कि आंसू शब्द का तत्सम रूप इनमें से कौन सा होता है? आंसू का तत्सम क्या होता है? अश्रु होता है। क्या होता है? अश्रु होता है। ऑप्शन बनेगा यहाँ पर सी नंबर है। अगला है ओठ किस श्रेणी का शब्द है? ओठ किस श्रेणी का शब्द है दोस्तों? ओठ किस श्रेणी का है? चलिए पंद्रह का ऑप्शन देना है। तो ओठ आपके आते हैं किसमें भाई? ये आपके तद्भव में आता है। किसमें आता है? तद्भव में आता है, याद रखिएगा। और इसका होता है ओष्ठ, मतलब आधा सा हो जाता है ओष्ठ में, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, कह आपसे जामुन शब्द का तत्सम क्या होता है? जामुन शब्द का तत्सम इनमें से राइट क्या हो जाएगा? जामुन शब्द का तत्सम पूछा गया है। तो जामुन का होता है दोस्तों जम्बू। क्या होता है? जम्बू। कौन सा? ऑप्शन सी वाला जिसका भी आ रहा है बिल्कुल राइट हो जाएगा, यहाँ पर जम्बू हो जाएगा, ठीक है ना। आगे बढ़िएगा, निम्नलिखित में से कौन शब्द आपका तद्भव है दोस्तों? तद्भव शब्द की पहचान करिएगा। सत्रह नंबर की अगर बात करें दोस्तों, सत्रह नंबर में तो ऑप्शन बनेगा यहाँ पर पंख, है ना। ये पंख जो आपका है ये क्या हो जाएगा आपका? ये बन जाएगा आपका तद्भव हो जाएगा दोस्तों, ठीक है ना। क्लियर है ना। इसका तत्सम क्या होता है?
खा का परिवर्तन छा हो जाए तो आप कहेंगे पक्षी इसका तत्सम बन जाएगा, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि घर, पहाड़ और नदी की संज्ञा भेद के अंतर्गत आएगा। घर है, पहाड़ है, नदी है, ये किसमें आएँगे? तो यहाँ पर ये जातिवाचक में बनेंगे। किसमें बनेंगे? जातिवाचक में बनेंगे, ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला बताइएगा, निम्नलिखित में से कौन शब्द आपका द्रव्यवाचक संज्ञा है? कौन सा शब्द द्रव्यवाचक संज्ञा है दोस्तों? द्रव्यवाचक संज्ञा बताइए भाई, उन्नीस नंबर में। देखिए उन्नीस के अगर देखा जाए तो यहाँ पर जो आपका दूध दिया गया है ये क्या हो जाएगा आपका? द्रव्यवाचक संज्ञा राइट हो जाएगा, ठीक है ना। आगे बढ़िए, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा विशेषण संज्ञा से नहीं बना है? निम्नलिखित में से कौन सा विशेषण संज्ञा से नहीं बना है? चलिए दोस्तों, विशेषण संज्ञा से नहीं बना है, आंसर क्या बनेगा? चलिए बहुत अच्छे, यहाँ पर देखिए बीस नंबर की अगर बात करें दोस्तों तो यहाँ पर जो आपका दिया गया है विशेषण संज्ञा से नहीं बना है। श्रीमान दिया है, दानी दिया है, चमकीला दिया है, सुंदर दिया है। यहाँ पर आपका जो आंसर बनेगा दोस्तों क्या बन सकता है? चलिए डी नंबर, चमकीला तो है यार, चमकीला तो ऑलरेडी है ही है, उसमें कोई डाउट नहीं है। यहाँ पर सी वाला आपको जगह सुंदर दोस्तों, ठीक है। यहाँ पर जो बी नंबर आपका दिया गया सुंदर है ना, ये विशेषण आपका नहीं है दोस्तों, ठीक है ना। तो यहाँ पर जो आंसर आपका है यहाँ पर सी हो जाएगा। अगला बताइएगा, निम्नलिखित वाक्यों में से एक सकर्मक क्रिया का प्रयोग हुआ है। अब आप बताइएगा सकर्मक क्रिया जो है, सकर्मक क्रिया है तो किसमें है? चलिए सकर्मक क्रिया यहाँ पर आंसर बताइए, सकर्मक क्रिया क्या होगा? यहाँ पर देखिए ऑप्शन बने आपका डी नंबर है, लड़की सिल रही है, और सिल रही है तो किस न कुछ न कुछ सिल रही होगी, कुछ न कुछ सिल रही होगी, और सिल रही है इसका मतलब आपका आंसर यहीं से सही हो जाएगा, लड़की सिल रही है, सकर्मक क्रिया का प्रयोग हुआ है। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है कि रात भर जागना स्वास्थ्य के लिए अच्छा नहीं है, रात भर जागना स्वास्थ्य के लिए अच्छा नहीं है। अब यहाँ पर भर शब्द जो दिया गया है, ये भर जो दिया गया है ये संबंध दे रहा है, क्योंकि रात भर जागा है ना, तो ये क्या कर रहा है, इसको जोड़ने का कार्य कर रहा है। ऑप्शन यहाँ पर नंबर है राइट हो जाएगा, ठीक है ना भाई। आगे बढ़िए, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, यहाँ पर देखो दिया गया है अरविंद शब्द का पर्यायवाची इनमें से कौन सा है? अरविंद शब्द का पर्यायवाची इनमें से राइट क्या हो जाएगा? चलिए अरविंद का दोस्तों यहाँ पर नोट कर लीजिएगा, अरविंद का होता है यहाँ पर कमल होता है, ये नंबर है राइट हो जाएगा, कमल हो जाएगा, ठीक है ना। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है कैरव नालिनी चंद्रप्रिया किसके पर्यायवाची होते हैं? कैरव नालिनी चंद्रप्रिया किसके पर्यायवाची हो जाएँगे दोस्तों? ये हो जाएँगे आपके कुमुदनी के, किसके? कुमुदनी के हो जाएँगे। ऑप्शन बनेगा आपका सी नंबर है राइट हो जाएगा। आगे बढ़िएगा, अपसरण का विलोम क्या होता है? अपसरण का विलोम शब्द इनमें से क्या हो जाएगा? चलिए अपसरण का दोस्तों पूछा गया पच्चीस नंबर में, तो अपसरण का हो जाएगा अभिसरण, क्या हो जाएगा? अभिसरण, ऑप्शन बनेगा यहाँ पर आपका ये नंबर राइट हो जाएगा, ठीक है ना। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है तिमिर शब्द का विलोम क्या होता है? चलिए बताइएगा, तिमिर शब्द का विलोम क्या बन जाएगा? तिमिर का विलोम बताना है, तिमिर, इसको तो हमने किस कल वाली भी क्लास में बताया था ना, तिमिर, तिमिर का होता है क्या होता है? आलोक होता है। तिमिर मतलब होता है अंधेरा, और आलोक जो होता है क्या होता है? प्रकाश हो जाएगा, मतलब ऑप्शन यहाँ पर नंबर राइट हो जाएगा। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया नीति का विलोम क्या होता है? चलिए बताइएगा, यहाँ पर कह रहा है आपसे नीति का विलोम क्या बनेगा। चलिए नीति का विलोम, नीति का विलोम क्या बन जाएगा जल्दी से बताइए।
डी नंबर, देखिए नीति का विलोम यहाँ पर दोस्तों अनीति होता है, कुनीति नहीं होता है, यहाँ पर नीति का अनीति हो जाता है, ठीक है ना। ऑप्शन यहाँ पर डी नंबर राइट हो जाएगा। आगे बढ़िए, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, तैरती चलती है इस नाव को कहते हैं, रिक्त स्थान में से भरना है। चलिए भाई यहाँ पर बताइए क्या भरा जा सकता है। तैरती चलती है इसलिए नाव को, नाव को कहते हैं भाई तरणी कहते हैं। क्या बोलते हैं? तरणी कहते हैं। ऑप्शन जो बनेगा यहाँ पर आपका बी नंबर राइट हो जाएगा। दोस्तों याद रखिएगा तरणी होता है, ठीक है ना। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है, अंतर्राष्ट्रीय हिंदी कवि सम्मेलन का स्वयं में बड़ा काम होता है। तो स्वयं में बड़ा काम क्या होता है दोस्तों? यहाँ पर देखा जाए स्वयं में बड़ा काम होता है यहाँ पर उसका आयोजन कराना। क्या? उसका आयोजन कराना स्वयं में एक बड़ा काम होता है। ऑप्शन बनेगा आपका नंबर राइट हो जाएगा। यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है। यहाँ पर देखो दिया गया है जो प्रमाण से सिद्ध ना हो सके उसे क्या कहते हैं। जो प्रमाण से सिद्ध ना हो सके यहाँ पर उसे कहते क्या है, यहाँ पर जवाब देना है। चलिए यहाँ पर जवाब देना है, यहाँ पर जवाब इसका आंसर क्या हो जाएगा। चलिए भाई यहाँ पर देखिए तीस का जो ऑप्शन है यहाँ पर बी हो जाए आपका अप्रमेय होता है। क्या होता है? अप्रमेय होता है। बी नंबर इसका राइट हो जाएगा। अगला है तैरने की इच्छा को कहते हैं। तैरने की इच्छा को क्या कहते हैं? तितीर्षा कहते हैं। क्या कहते हैं? तितीर्षा कहते हैं। आगे बढ़िए, कह रहा है उसने तो मेरी आंखों आंखें खोल दी। तो आंखें खोलना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? आंखें खोलना मुहावरे का दोस्तों अर्थ इनमें से बनेगा क्या? भ्रम को दूर करना, यही बन जाएगा ऑप्शन ए नंबर इसका राइट हो जाएगा। अगला बताइएगा क्वेश्चन दिया गया नाक का बाल होना, इसका अर्थ क्या हो जाएगा? नाक का बाल होना मतलब होता है आकारण प्रिय होना, ठीक है, आकारण प्रिय होना ऑप्शन सी बनेगा। अगला है एक पंथ दो काज लोकोक्ति का अर्थ इनमें से बताना है। यहाँ पर जवाब क्या हो जाएगा? जैसे बहुत लोग होते हैं ना कि क्लास में पढ़ रहे भी होते हैं और साथ में मैच भी देख रहे होते हैं, तो एक पंथ दो काज हो जाते हैं, है ना भाई। तो यहाँ पर देखिए आपका जो चौंतीस का ऑप्शन है यहाँ पर राइट क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। एक ही काम से दो लाभ हो जाना, यहाँ पर आंसर आपका डी नंबर राइट हो जाएगा। चलिए यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य सरल वाक्य है? चलिए निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य सरल वाक्य नहीं है दोस्तों? नहीं शब्द आपसे दिया है, नहीं शब्द पैंतीस नंबर में। तो देखो यहाँ पर देखा जाए तो कौन सा वाक्य सरल नहीं है? देखो यहीं पर यही नहीं है क्योंकि देखो यहाँ पर की लगा है और की लगा है, इसका मतलब यहीं से आपको पता चला गया कि ये सरल वाक्य नहीं है, है ना। चलिए आगे बताइएगा कि जिस वाक्य में साधारण और मिश्र वाक्य का मेल संयोजन अव्ययों द्वारा होता है उसे क्या कहते हैं? मतलब साधारण और मिश्र का अगर जोड़ कर दिया जाए, इसका योग कर दिया जाए तो उसे कहा जाता है दोस्तों संयुक्त वाक्य कहते हैं। ऑप्शन बनेगा यहाँ पर आपका बी नंबर हो जाएगा। अगर आपसे दिया गया है तुमको मुझे पढ़ाना है, तुमको मुझे पढ़ाना है, इसमें कोई आपकी अशुद्धि दी गई है और इस अशुद्धि को बोलते हैं तुमको, है ना, तुमको मुझे पढ़ाना है, ठीक है। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है कि जिस वाक्य में कर्म के अनुसार क्रिया में परिवर्तन होता है उस वाक्य को क्या कहते हैं?
जिस वाक्य में कर्म के अनुसार क्रिया में परिवर्तन होता है उसे क्या कहते हैं? दोस्तों यहाँ पर आंसर भी हो जाए आपका कर्मवाच्य होता है। क्या होता है? कर्मवाच्य, क्योंकि कर्म दिया गया है। अगला दिया गया है माँ ने कपाल, माँ ने बाजार से कपड़ा खरीदा। यहाँ पर देखिए आपका आंसर क्या हो जाएगा, माँ ने बाजार से कपड़ा खरीदा। दोस्तों उनतालीस को ऑप्शन में से हो जाएगा आपका कर्म, क्योंकि कपड़ा क्या है अपने आप में एक कर्म है दोस्तों, ठीक है ना। आगे बढ़िए, क्वेश्चन आपसे दिया गया है पेड़ से पत्ते गिरते हैं में कारक बताना है चालीस नंबर में। यहाँ पर देखो अलग हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, हमने बताया था जब गिरने की बात किया जाए, अलग होने की बात करा जाए तो यहाँ पर आंसर आपका बी हो जाएगा। अगला है विकल्पों में से पुल्लिंग शब्द आपको चयन करना है। तेजस्वी, हंसनी, तपस्विनी, परोपकारिणी, पुल्लिंग शब्द इनमें से क्या होगा भाई? चलिए ए नंबर बिल्कुल सही है, ए नंबर हो जाएगा तेजस्वी हो, हो जाएगा। अगला है कौवा के स्त्रीलिंग के निर्धारण के लिए क्या किया जाता है? तो कौवा के स्त्रीलिंग का निर्धारण में दोस्तों बयालीस का ऑप्शन क्या बन जाएगा? यहाँ पर आंसर आपका बनेगा डी नंबर, कौवा के पहले मादा लगा दीजिए स्त्रीलिंग बन जाएगा, ठीक है ना। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है कौन सा वाक्य आसन्न भूतकाल में है, कौन सा वाक्य आसन्न भूतकाल में है? यहाँ पर देखिए आंसर क्या बनेगा। चलिए भाई तैंतालीस को ऑप्शन लॉक करिए जल्दी से। आसन मतलब होता है, हमने बताया था जब खाने की बात की जाए, खाने की बात की जा रही है ना, आम देखिए मैंने आम खाया, ये कहीं ना कहीं क्रिया आसन्न में है, है ना। ऑप्शन बनेगा आपका डी नंबर है, राइट हो जाएगा। तो आता तो मैं जाता ये नहीं है भाई, यहाँ पर आसन हमने बताया खाने की बात आती है तो हम समझो आसन नहीं लगाना है, ठीक है ना। अगर चुका लगा देता है तो पूर्ण भूतकाल होता है, नहीं तो अगर कोई खाने की चीज आती है तो हमेशा आसन ही लगाना है। अगला है सरकार ने अंशतः प्रतिपूर्ति की है, इस वाक्य में किस प्रकार के क्रिया विशेषण का प्रयोग हुआ है दोस्तों चौवालीस नंबर में। तो चौवालीस की अगर बात किया जाए दोस्तों, चौवालीस का ऑप्शन हो जाएगा आपका सी नंबर है, परिणामवाचक हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर हो जाएगा परिणाम, परिमाणवाचक हो जाएगा, परिमाणवाचक हो जाएगा। अंशतः दिया गया है ना। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है निम्नलिखित में से वर्तनी की दृष्टि से अशुद्ध शब्द इनमें से कौन सा है? चलिए निम्नलिखित वर्तनी की दृष्टि से अशुद्ध शब्द आपको देना है। कुछ लोग तो एग्जाम डेट का इंतजार करते हैं, है ना, जब एग्जाम डेट आ, आ जाती है तब रोते हैं, फिर कहते हैं अरे यार तैयारी भी नहीं है, क्या करेंगे, रहने दीजिए ना पेपर देंगे, है ना। पढ़ने के समय नहीं पढ़ाई करते हैं, ये मौका है पढ़ाई करने का, ये समय है आपके पढ़ाई करने का। हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, हिंदी अच्छी तरीके से रट डालने का है, बेसिक का समय है। और जब आपका अभी नहीं से पढ़ेंगे ना तो एग्जाम के समय कुछ नहीं कर पाएंगे। ऐसे एग्जाम डेट पूछते रहिएगा, कुछ फायदा नहीं मिलेगा, सिर्फ एग्जाम डेट पूछते रहिएगा, ठीक है ना। चलिए तो दोस्तों यहाँ पर देखा जाए अशुद्ध शब्द आपका कौन सा है पैंतालीस नंबर में। पैंतालीस का ऑप्शन यहाँ पर क्या हो जाए आपका ऐतिहासिक जो दिया है गलत दिया है, होता है ऐतिहासिक, क्या होता है ऐतिहासिक होता है। अगला दिया गया है आधुनिक भारतीय भाषाओं का विकास किससे हुआ है? चलिए बताइए कि इनमें से राइट क्या हो जाएगा कि आधुनिक भारतीय भाषाओं का विकास किससे हुआ है छियालीस नंबर में। तो छियालीस को ऑप्शन यहाँ पर नंबर हो जाएगा अपभ्रंश हो जाएगा, क्या हो जाएगा अपभ्रंश, इसका आंसर है राइट हो जाएगा, ठीक है ना। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है निम्नलिखित आधुनिक भाषाओं में से किसका संबंध अपभ्रंश की पैशाची बोली से हुई है?
निम्नलिखित आधुनिक भाषाओं में से किसका संबंध अपभ्रंश की पैशाची बोली से हुई है? दोस्तों यहाँ पर आपका जवाब इनमें से हो जाएगा पंजाबी, अर्थात जो पंजाबी आई है ये आपके अपभ्रंश के पैशाची से आई है। आगे बताइएगा, यहाँ पर आपसे दिया गया है कि एफिडेविट का हिंदी अनुवाद क्या होता है? एफिडेविट का हिंदी अनुवाद पूछा गया है। दोस्तों यहाँ पर आंसर बने आपका ये नंबर, याद रखिएगा, शपथ पत्र होता है। क्या होता है? शपथ पत्र होता है। अगला दिया गया है एज एज मेंशन्ड, क्या दिया गया भाई? एज मेंटेनेड, पढ़ लीजिए भाई आप लोग, मेंटेन्ड थ्रियर्ड ट्रेन, इसका अनुवाद बताइए। इंग्लिश हमें नहीं आती, हमने इंग्लिश बता दिया, इंग्लिश नहीं आती, हम हिंदी पढ़ाते हैं। दोस्तों यहाँ पर इसका जो हिंदी अनुवाद बनेगा इनमें से उनचास में वो बनेगा ए वाला हो जाएगा कि जैसा कि उसमें उल्लेख किया गया है, इसका जो आंसर है यहाँ पर ये हो जाएगा, ठीक है ना। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है, शुद्ध शब्द आपको चुनना है पचास नंबर में। यहाँ पर देखो प्रतिनिधि होता है, क्या होता है? प्रतिनिधि, कौन सा ऑप्शन यहाँ पर बी वाला राइट हो जाएगा। अगला आपसे देखो दिया गया है, यहाँ पांच शब्द आपको दिए गए हैं, चार आपके किसी न किसी प्रकार से भिन्न होंगे, अ, मतलब एक होंगे और आपका भिन्न होगा। कह रहा है आपसे डॉलर, कॉर्टेक्स, दिरहम और लिम्पिरा और टका। अब इक्यावन नंबर में जो ऑप्शन बनेगा इनमें से क्या हो जाएगा? थोड़ा सा कठिन है ये, कठिन थोड़ा इसलिए है क्योंकि थोड़ा अगर मुद्राएं अगर आपको अच्छे से मालूम ना होती तो दिक्कत हो जाता है ना। चलिए भाई, यहाँ पर किस वजह से इसमें डिफरेंस है यहाँ पर बताइएगा। देखो यहाँ पर जो आ, आपका जो आंसर है कॉर्टेस, जो कॉर्टेस दिया है ए नंबर कॉर्टेस, दोस्तों कॉर्टेस, कॉर्टेस इसका आंसर ये मुद्रा नहीं है, ठीक है। कॉर्टेस जो आपका है मुद्रा नहीं है, वहीं पर डॉलर है, दिरहम है, लिम्पिरा है और टका, ये मुद्राएं हैं, ठीक है। इस कारण से इसका आंसर ए नंबर इसका राइट हो जाएगा, ये मुद्रा नहीं है दोस्तों। अदर सभी क्या है। अगला क्वेश्चन दिया गया है, नागार्जुन कौन थे? नागार्जुन कौन थे यहाँ पर जवाब दीजिएगा। देखिए काफी काफी लोग जवाब दे रहे हैं नागार्जुन, एक कौन थे भाई? चलिए भाई जल्दी से जवाब दीजिए, जितने लोग यहाँ पर जुड़े हुए हैं सब लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे। बी नंबर कह रहे हैं एक बौद्ध दार्शनिक थे। दोस्तों आपका जो जवाब है बिल्कुल सही है कि जो नागार्जुन थे एक बौद्ध थे दोस्तों, मतलब एक बौद्ध दार्शनिक थे। ऑप्शन यहाँ पर बी नंबर है राइट हो जाएगा। और ये कुषाण है ना, वे कुषाण शासक कनिष्क के समकालीन थे। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है, जैन धर्म में त्रिरत्न अर्थात तीन रत्न जो आपके हैं उन्हें निर्वाण का मार्ग कहा जाता है, ये आपके थे क्या? तो त्रिरत्न में क्या शामिल है, त्रिरत्न में शामिल क्या है दोस्तों? तो यहाँ पर देखिए त्रिरत्न में जो शामिल होंगे, यहाँ पर देखिए सही विश्वास, सही ज्ञान और सही आचरण। ऑप्शन बनेगा कौन सा? यहाँ पर डी वाला राइट हो जाएगा। अगला बताइएगा कि किस वर्ष बाबर ने सुल्तान इब्राहिम लोदी को पराजित किया था या लड़ाई हुई थी? चलिए, किस वर्ष बाबर ने सुल्तान इब्राहिम लोदी को पानीपत की लड़ाई में पराजित किया था? यहाँ पर देखिए ऑप्शन बनेगा आपका 1526 ईस्वी। क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी हो जाएगा आपका 1526, इसका आंसर है राइट हो जाएगा। आगे बढ़िए, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि विजयनगर साम्राज्य अर्थात विजयनगर राज्य किस नदी के किनारे स्थित था? चलिए बताइएगा विजयनगर राज्य किस नदी के किनारे स्थित है दोस्तों? यहाँ पर ऑप्शन क्या बनेगा?
चलिए देखिए 104 का जो ऑप्शन दिया गया है, 104 का ऑप्शन सी आपका तुंगभद्रा नदी के किनारे। किस नदी के किनारे? तो आपकी तुंगभद्रा नदी के किनारे, इसका जो ऑप्शन है यहाँ पर आपका सी नंबर राइट हो जाएगा। और ये तुंगभद्रा नदी जो आपकी है किसकी सहायक नदी है? कृष्णा की सहायक नदी है। किसकी है? कृष्णा की सहायक नदी है। अगला दिया, दिया गया है कि किस प्राचीन साम्राज्य में महिलाएं कुश्ती में भाग लेती थी। चलिए यहाँ पर जो आप देना है आपका आंसर में से क्या हो जाएगा कि किस प्राचीन साम्राज्य में महिलाएं कुश्ती में भाग लेती थी, यहाँ पर ऑप्शन राइट क्या हो जाएगा। देखिए 105 का जो ऑप्शन दिया गया है यहाँ पर आंसर लगभग सभी का सही आ रहा है, बी नंबर है, विजयनगर साम्राज्य की जो महिलाएं थी कुश्ती में भाग लेती थी। अगला दीजिएगा कि सिविल सेवा किसके शासनकाल में प्रारंभ की गई थी? सिविल सेवा किसके शासनकाल में? तो ये है लॉर्ड कॉर्नवालिस दोस्तों, याद रखिए लॉर्ड कॉर्नवालिस, इसका ऑप्शन सी नंबर राइट हो जाएगा। आगे बताइएगा भारत में, भारत में किस गवर्नर जनरल को स्थानीय सुशासन का पिता कहा जाता है? भारत में किस गवर्नर जनरल को स्थानीय सुशासन का पिता कहा गया था? यहाँ पर देखिए ऑप्शन क्या बनेगा। चलिए डी नंबर बिल्कुल सही है, डी नंबर यहाँ पर राइट, राइट आंसर हो जाएगा आपका डी नंबर है लॉर्ड रिपिन, इसका आंसर राइट हो जाएगा, ठीक है ना। आगे बढ़िए, क्वेश्चन आपसे दिया गया है कि हिंदू कह रहा है आपसे यहाँ पर हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम अठारह छप्पन, जिससे अधिनियम अठारह छप्पन भी कहा गया है, जुलाई उन्नीस सौ, जुलाई अठारह छप्पन को, जुलाई अठारह छप्पन को लागू हुआ, लागू हुआ था, जिसे लॉर्ड द्वारा पारित किया गया था। दोस्तों यहाँ पर 108 का जो ऑप्शन दिया गया है, 108 नंबर में ऑप्शन सी आपका कैनिंग, क्योंकि अठारह सौ छप्पन अट्ठावन के लगभग कौन थे, तो आपके कैनिंग ही थे ना, तो ऑप्शन बनेगा आपका सी नंबर है, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़िएगा कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत उपराष्ट्रपति का चुनाव होता है। देखिए यहाँ पर जो 109 का ऑप्शन आ रहा है, कह रहे हैं सी नंबर हो जाएगा। और सी की अगर बात किया जाए दोस्तों यहाँ पर 109 में, तो ऑप्शन बिल्कुल सही है दोस्तों, यहाँ पर सी हो जाए आपका अनुच्छेद छाछठ हो जाएगा। क्या? अनुच्छेद छाछठ, जिसका ऑप्शन है बिल्कुल राइट हो जाएगा। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है कि मृत्यु दंड के मामले में क्षमा देने का अधिकार किसे दिया गया है। चलिए मृत्यु दंड के मामले में क्षमा देने का अधिकार है ये किसके पास है? तो ये राष्ट्रपति के पास है। किसके पास है? राष्ट्रपति के पास है। अगला दिया गया है कि लोकसभा में सदस्यों द्वारा निजी विधेयक पेश करने की सूचना अवधि क्या होती है। जब कभी निजी विधेयक पेश करना हो तो इसके लिए जो समय होती है, याद रखिए एक माह होता है दोस्तों, एक माह होता है, है ना। यहाँ पर छह माह पर मत भागा करें क्योंकि यहाँ पर निजी विधेयक दिया है तो यहाँ पर एक माह हो जाएगा। अगला दिया गया है कि लोकसभा में मतदान करते समय टाई की स्थिति में पास वोट डालने का अधिकार होता है तो किसके पास होता है? तो आप कहेंगे ऐसी स्थिति में स्पीकर के पास ये अधिकार होता है। ऑप्शन बनेगा आपका बी नंबर हो जाएगा। अगला है इनमें से कौन सा महान हिमालय या हिमाद्री में पर्वत शिखर नहीं है? महान हिमालय या हिमाद्री में पर्वत शिखर नहीं है। यहाँ पर देखिए आपका आंसर क्या हो जाएगा, तो ये जो माउंट नागटिब्बा है, कौन? माउंट नागटिब्बा दोस्तों, ये, ये कह सकते हैं कि आपके महान हिमालय या हिमाद्री में आपका नहीं है दोस्तों। ये कहाँ पड़ता है? तो ये नाग टिब्बा पड़ता है लघु, है ना, लघु हिमालय कह सकते हैं, है ना, तो लघु हिमालय में आपका है। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प लघु हिमालय में पर्वत की सबसे लंबी पर्वतमाला है? चलिए बताइए क्या हो जाएगा कि लघु हिमालय में पर्वत की सबसे लंबी पर्वतमाला, लंबी पर्वतमाला लगा देता है तब क्वेश्चन में आपको बताना है पीर पंजाल पर्वतमाला है दोस्तों, ठीक है, पीर पर्वा पीर पंजाल पर्वतमाला है जो कि लघु हिमालय की सबसे लंबी है दोस्तों, याद रखिएगा। यहाँ पर आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया पश्चिमी घाट है, पश्चिमी घाट है दोस्तों, पश्चिमी घाट क्या है? यहाँ पर देखिए पश्चिमी घाट का है पठारों का ढलान है, क्योंकि पश्चिमी घाट में क्या होता है, यहाँ पर ढाल है, ऐसी इस तरह को ढाल है, इस तरफ को ढाल है, है ना, तो सभी नदियां जो भी आपकी होती हैं वो सब आपकी इस तरफ को भाग जाती हैं, तो यहाँ पर जगह पठारों का ढलान है। अगला, विश्व की सबसे बड़ी पर्वत श्रृंखला कौन सी है? विश्व की सबसे बड़ी पर्वत श्रृंखला पूछे तो आपको बताना है एंडीज पर्वतमाला। क्या? एंडीज पर्वतमाला आपको ऑप्शन बनेगा यहाँ पर सी नंबर है। अगला है माउंट किलिमंजारो में स्थित एक निष्क्रिय ज्वालामुखी बताइएगा। माउंट किलिमंजारो में जो निष्क्रिय ज्वालामुखी है तो ज्वालामुखी का नाम पूछा गया है। तो दोस्तों यहाँ पर देखा जाए 117 नंबर में ऑप्शन आपका ये तंजानिया में है। क्या है? तो आप याद रखिए माउंट किलिमंजारो तंजानिया की उत्तरी सीमा पर स्थित है लगभग, और ये क्या है कि ये एक निष्क्रिय ज्वालामुखी आपका है। तो ऑप्शन बनेगा यहाँ पर नंबर। आगे बढ़िएगा कि तमानी रेगिस्तान निम्नलिखित में से किस देश में स्थित है? तमानी रेगिस्तान निम्नलिखित में से किस देश में स्थित है? 118 का ऑप्शन देना है। चलिए भाई किसी को याद हो तो जवाब दीजिएगा। तमानी रेगिस्तान जो आपका है ये कहाँ पड़ता है? तमानी रेगिस्तान कहाँ पड़ता है? चलिए बहुत अच्छे, काफी लोग प्रयास कर रहे हैं। सी नंबर कुछ लोग बी दे रहे हैं दोस्तों। तमानी ये आपका पड़ता है ऑस्ट्रेलिया में। कहाँ पड़ता है? आपके ऑस्ट्रेलिया में पड़ता है दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया में। ये एक प्रकार का रेगिस्तान है आपका है। अगला है निम्नलिखित में से कौन भारत में थोक मूल्य सूचकांक के मुख्य घटक हैं? थोक मूल्य सूचकांक के घटक में आते हैं तो क्या क्या आते हैं? इसमें देखिए आपका आता है प्राथमिक वस्तुएं आती हैं, ठीक है ना, यहाँ पर ईंधन और बिजली आता है, ठीक है ना, यहाँ पर विनिर्मित उत्पाद आते हैं जिसे हस्त, हस्त निर्मित बोलते हैं, हथकरघा बोल देते हैं। लेकिन सेवाएं आपकी नहीं आती हैं इसमें से, ठीक है, सेवाएं इसमें से नहीं आती हैं। तो ऑप्शन बनेगा कौन सा? यहाँ पर आपका ये नंबर राइट हो जाएगा। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है कि भारत में निम्नलिखित में से क्या अप्रत्यक्ष कर की श्रेणी में आता है? दोस्तों अप्रत्यक्ष कर की श्रेणी में जो आता है यहाँ पर क्या हो जाएगा? ये सेवा कर होता है, ठीक है, सेवा कर जो होता है ये अप्रत्यक्ष कर की श्रेणी में आता है। अगला दिया गया है कि भारत में आय को कहा जाता है, भारत में आय को कहा जाता है। दोस्तों भारत में आय को क्या कहते हैं? प्रत्यक्ष और प्रगामी। क्या बोलते हैं? प्रत्यक्ष और प्रगामी कहा जाता है। इसका जो ऑप्शन बनेगा यहाँ पर आपका बी नंबर राइट हो जाएगा। अगला दिया है अलीगढ़ के लिए प्रसिद्ध है, अलीगढ़ जाना जाता है ताले के लिए, है ना। ऑप्शन क्या बनेगा? डी नंबर राइट हो जाएगा। और यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, उत्तर प्रदेश में पीतल के बर्तन के लिए जाना जाता है। पीतल के बर्तन के लिए दोस्तों कौन जाना जाता है? तो आपका ये मुरादाबाद है। कौन है? मुरादाबाद है, है ना। लगभग सभी का जवाब आ रहा है।
एक बार वीडियो को भी लाइक करिए दोस्तों, है ना। जितने लोग यहाँ पर जुड़े हैं सभी लोग यहाँ पर एक बार वीडियो को लाइक करिएगा। उम्मीद है सभी लोग पढ़ने वाले हैं, डेली वाले हैं। लगभग एक दो स्टूडेंट ऐसे हैं जो आपको नई न्यू दिख रहे हैं, लेकिन यहाँ पर डेली पढ़ने वाले हैं। तो एक बार लाइक शेयर सभी बनता है ना भाई, सभी लोग जितने लोग जुड़े हैं लाइक एक बार लाइक शेयर कर दीजिएगा, ठीक है ना। चलिए यहाँ पर देखिए अगला दिया गया है कि इनमें से कौन सा स्थान धातु की कला, रंगीन तामचीनी और जटिल नक्काशी के लिए प्रसिद्ध है। 124 का ऑप्शन आपका सी नंबर उत्तर प्रदेश में मुरादाबाद है दोस्तों, ठीक है ना। याद रखिए धातु की कला, रंगीन तामचीनी और जटिल नक्काशी के लिए उत्तर प्रदेश में मुरादाबाद जाना जाता है। अगला दिया गया है उत्तर प्रदेश में एकमात्र तेल रिफाइनरी इनमें से कौन सा है। चलिए तेल रिफाइनरी दिया गया है, तेल रिफाइनरी, और ये आपके कहाँ पर है, मथुरा में है। ऑप्शन बनेगा आपका बी नंबर। अगला दिया गया है उत्तर प्रदेश का निम्नलिखित में से कौन सा जिला जिला काली मिट्टी के बर्तनों के लिए जाना जाता है, काली मिट्टी के बर्तन के लिए। चलिए काली मिट्टी के बर्तन के लिए आपका है दोस्तों ये आजमगढ़ है, याद रखिएगा। काली मिट्टी के बर्तन के लिए आजमगढ़ जाना जाता है, याद रखिएगा आजमगढ़ जिला, ठीक है ना। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है, कह रहा आपसे उत्तर प्रदेश का कौन सा शहर अपने ब्रास बेल के लिए पूरे विश्व में प्रसिद्ध है। ब्रास बेल के लिए पूरे विश्व में प्रसिद्ध दोस्तों, यहाँ पर इसका नाम है आपका जसेलर, जलेसर, ठीक है, जलेसर जो कि एटा के पास पड़ता है, ठीक है, एटा के पास पड़ता है। आ, इसे घुंघरू घंटी के लिए बोला जाता है ना, घुंघरू या घंटी बोला जाता है, ठीक है ना। और यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है चौदहवीं शताब्दी की प्रसिद्ध मस्जिद जिसे अटाला मस्जिद कहा जाता है, यह उत्तर प्रदेश के किस शहर में है। तो अटाला मस्जिद कहाँ पर है दोस्तों, अटाला मस्जिद है आपके जौनपुर में है। कहाँ पर है, जौनपुर में है। अगला आपसे दिया गया है, कह रहा है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड 2016 प्रलेख डॉक्यूमेंट में सामग्रियों की तालिका प्रविष्ट करने के लिए आपको मेनू टैब पर जाना होगा। यहाँ पर देखो आपको कहाँ पर जाना होगा, मेनू टैब के कहाँ पर, यहाँ पर देखिए इसको आंसर हो आपका D number insert menu tab पर जाना होगा। कहाँ पर है, इंसर्ट भरा जाएगा। स्क्रीनशॉट लीजिएगा, कंप्यूटर का क्वेश्चन है, कंप्यूटर के अलग से क्लास आपको मिलेगी। यहाँ पर दिया है टीसीपी का पूर्ण स्वरूप क्या होता है, टीसीपी दोस्तों टीसीपी होता है यहाँ पर C number transmission control protocol होता है, इसको ऑप्शन सी वाला बन जाएगा। <clears throat> अगला दिया गया है स्टार टोपोलॉजी में कंप्यूटरों को संयोजित करने के लिए निम्नलिखित में से किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है। स्टार टोपोलॉजी कंप्यूटरों को संयोजित करने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है दोस्तों, ये आपका हब होता है। क्या होता है, हब होता है। यहाँ पर अगला क्वेश्चन दिया गया है सीपीयू का वह भाग जिसमें सर्किट सर्किटरी लगा होता है और जो संग्रहित प्रोग्रामों को पूरा करने या निष्पादित करने के लिए पूरे कंप्यूटर सिस्टम को निर्देशित करने के लिए विद्युत संकेत का प्रयोग करता है, उसे किस नाम से जाना जाता है। दोस्तों यहाँ पर जवाब जो है कंट्रोल यूनिट, क्या हो जाएगा, कंट्रोल यूनिट हो जाएगा। अगला है कि मल्टी मल्टीटास्किंग ऑपरेटिंग सिस्टम का अर्थ क्या होता है।
मल्टीटास्किंग ऑपरेटिंग सिस्टम का अर्थ इनमें से है क्या? इसका अर्थ हो जाएगा बहुत से प्रोग्रामों का एक साथ संचालन किया जा सकता है, ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला है, नदी का बहता हुआ जल किस प्रकार का ऊर्जा ऊर्जा संवहन करता है? तो जब नदी में बहता हुआ जल होता है, है ना, तो यहाँ पर क्या होता है, गतिज ऊर्जा होती है। क्या होती है? गतिज ऊर्जा होती है, बहता हुआ जल है ना। अगला है, प्रकाश के पथ में एक वस्तु के आने पर छाया का निर्माण होता है। तो प्रकाश के पथ में एक वस्तु आने पर छाया का निर्माण होता है। तो दोस्तों यहाँ पर अपारदर्शी हो जाएगा। एक प्रकाश, एक प्रकाश के पथ में एक अपारदर्शी वस्तु के आने पर छाया का निर्माण होता है। यहाँ पर अगला दिया गया है कि एम्स का औद्योगिक नाम क्या है? एम्स, एप्स क्या दिया है? एप्सम का, एप्सम का औद्योगिक नाम क्या है? दोस्तों यहाँ पर हो जाए आपका मैग्नीशियम सल्फेट को कहा जाता है। किसे? मैग्नीशियम सल्फेट MgSO4 एक अकार्बनिक आपका है, है ना, जिसे एप्सम के नाम से जाना जाता है। इसका प्रयोग होता है चिकित्सा में, चिकित्सकों के आ, मतलब जो बाह्य प्रयोग होते हैं उसमें किया जाता है। अगला आपसे देखो दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन सा ठोस है? इनमें से बताइए, चार ऑप्शन दिए गए हैं। ठोस कौन सा है एक सौ सैंतीस नंबर में? तो ठोस यहाँ पर है आयोडोफार्म जो होता है, एक ठोस होता है। क्या होता है? एक ठोस होता है, पीला होता है देखने में, क्रिस्टली होता है, है ना, और इसका कीटनाशक के रूप में इसका प्रयोग किया जाता है। अगला दिया गया है, रक्त जो होता है अम्लीय होता है या क्षारीय होता है? रक्त जो होता है दोस्तों क्षारीय होता है। क्या होता है? क्षारीय होती, क्षारीय होता है, बी नंबर हो जाएगा। अगला दिया गया है कि अति निंदसन और पुनः अवशोषण क्रिया किस दौरान होती है? यहाँ पर दिया गया अति निस्यंदन और पुनः अवशोषण की क्रिया या प्रक्रिया किस दौरान होती है? दोस्तों यहाँ पर होता है जब मल त्याग करते हैं और मूत्र निर्माण के दौरान होता है, ठीक है, मल त्याग और मूत्र निर्माण के दौरान होती है। ऑप्शन बनेगा आपका सी नंबर राइट हो जाएगा, ठीक है ना। अब मूत्र निर्माण में तीन मुख्य प्रक्रियाएं होती हैं, एक होता है निस्यंदन होता है, एक पुनरावशोषण होता है, एक श्रवण होता है। तो यहाँ पर आंसर आपका सी बनेगा। थोड़ा कठिन आपका क्वेश्चन है। अगला दिया गया है, मनुष्य में यूरिया किसमें बनता है? देखो हमने बताया किसी भी प्रैक्टिस सेट में अगर पांच क्वेश्चन बहुत खतरनाक दे दें तो आप कहेंगे सर बहुत मॉडल पेपर खतरनाक है, लेकिन अगर मॉडल पेपर में पाँच से छः क्वेश्चन ऐसे दे दें, अगर पूछ ले भारत का राष्ट्रीय फूल क्या है, राष्ट्रीय पक्षी क्या है, राष्ट्रीय मछली क्या है, इतना अगर पूछ ले तो आपको पेपर बहुत सरल लगेगा, ये आपको पेपर बहुत सरल लगेगा, लेकिन नंबर कम आएंगे। लेकिन नंबर क्यों आएंगे? क्योंकि सिर्फ पाँच छः नंबर के एवरेज को देख रहे हो, ना कि पूरे पेपर का एवरेज देख रहे हो, है ना। तो याद रखिएगा, जरूरी नहीं होता है कि पांच क्वेश्चन से पेपर कठिन हो जाए या पांच सरल क्वेश्चन से पेपर सरल हो जाए, ठीक है ना, क्लियर है। आगे बढ़िएगा। यहाँ पर दिया मनुष्य में यूरिया किसमें बनता है? यहाँ पर देखिए ऑप्शन ये हो जाएगा यकृत में बनता है, ठीक है। अगला दिया गया है कि जुलाई 2022 में पहला भारत पशु स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन कहाँ पर आयोजित हुआ था? जुलाई 2022 में भारत पहला पशु स्वस्थ स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन कहाँ पर आयोजित हुआ था? ये आपके नई दिल्ली में हुआ था दोस्तों, ये नंबर हो जाएगा नई दिल्ली में। अगला है अग्रदूत समाचार पत्र किस भाषा में प्रकाशित होता है? अग्रदूत समाचार पत्र किस भाषा में प्रकाशित होता है?
ये असमिया भाषा में, किसमें? असमिया भाषा में होता है। अगला आपसे यहाँ पर दिया गया है कि जून 2022 में जारी वैश्विक शांति सूचकांक 2022 में भारत किस स्थान पर है? दोस्तों शांति सूचकांक में पूछा गया है तो यहाँ पर एक स्थान पर है। कितने में? एक स्थान पर आपका है। अगला है कि राष्ट्रीय जनजातीय अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थापित किया गया है? राष्ट्रीय जनजातीय अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? यहाँ पर याद रखिएगा आपके नई दिल्ली में है। कहाँ पर है? नई दिल्ली हो जाएगा, ऑप्शन बी बनेगा। अगला दिया गया है कि जून 2022 में किन दो शहरों के बीच भारत गौरव योजना के तहत देश की पहली ट्रेन चलाई गई है? दोस्तों बताइएगा कि दो शहरों के बीच भारत गौरव योजना के तहत देश की पहली ट्रेन जो चलाई गई है ये कोयम्बटूर उत्तर से साई नगर शिरडी के बीच चलाई गई है। इसका जो ऑप्शन है यहाँ पर सी नंबर है राइट हो जाएगा दोस्तों, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़िए, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि भारत के किस शहर ने विश्व के ट्री सिटी का खिताब लगातार दूसरी बार जीत लिया है? देखिए भारत के किस शहर ने विश्व के टी सिटी है ना, ट्री सिटी का खिताब लगातार दूसरी बार जीता है? तो दोस्तों इसके पहले भी हैदराबाद जीता था और इस बार को भी हैदराबाद ने ही जीता है दोस्तों। इसका ऑप्शन बनेगा आपका ये नंबर राइट हो जाएगा, ठीक है ना। इसके पहले भी ये खिताब जीत चुका है दोस्तों, ठीक है। चलिए यहाँ पर आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है जम्मू कश्मीर में रतले जल विद्युत परियोजना का निर्माण किस नदी पर किया जा रहा है? जम्मू कश्मीर में रतले जल विद्युत परियोजना का निर्माण किस नदी पर किया जा रहा है? एक क्वेश्चन पूछा हुआ है दोस्तों, ये चिनाव नदी पर किया जा रहा है। किस पर? चिनाव नदी पर किया जा रहा है। अगला जुलाई 2022 में संपन्न टेनिस की ग्रैंड स्लैम प्रतियोगिता विंबलडन 2022 के पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? दोस्तों ग्रैंड स्लैम प्रतियोगिता का विंबलडन, विंबलडन का पुरुष एकल का खिताब पूछा है, ये नोवाक जोकोविच है दोस्तों, ऑप्शन बनेगा यहाँ पर सी नंबर है। अगला है भारत द्वारा भूमि क्षरण तटस्थता प्राप्त करने का लक्ष्य रखा गया है। भारत द्वारा भूमि क्षरण तटस्थता प्राप्त करने का जो लक्ष्य रखा गया है ये 2030 तक रखा गया है। कितने? 2030 तक रखा गया है। निम्नलिखित में से कौन पदार्थ सर्वाधिक तापमान उत्पन्न करने में योगदान नहीं है? मतलब तापमान उत्पन्न करने में योगदान नहीं देता है। दोस्तों यहाँ पर देखिए मेथान भी है, मेथेन भी है, कार्बन डाइऑक्साइड भी होता है, जलवाष्प भी होता है, लेकिन सल्फर और नाइट्रोजन ये आपके तापमान उत्पन्न करने में नहीं होते हैं। तो ऑप्शन यहाँ पर ए नंबर इसका राइट हो जाएगा। तो इस प्रकार से दोस्तों 50 क्वेश्चन आपके सॉल्व किए गए हैं। 50 में आपका स्कोर कितना रहा है, एक बटे दो माइनस मार्किंग करने के बाद आप लोग जरूर बताइएगा कि आपके कितने क्वेश्चन रहे हैं, ठीक है। पूरे पूरे 50 क्वेश्चन में आपको बताना है कितना आपका स्कोर बना है दोस्तों।